हमारे प्रिय श्रोताओं को मेरा प्यार भरा नमस्कार। Myself Dr Sanjay Gandhi, I am working as senior consultant and head department of cardiothoracic and vascular surgery, college and hospital for last nine years now. सबसे पहले तो मैं हमारे श्रोताओं को wishwa Hriday diwas की शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ और आप सब लोगों के स्वस्थ हृदय की कामना करता हूँ। तो आज हम wishwa Hriday diwas पर अपने दिल का कैसे ख्याल रखना है उसके बारे में कुछ चर्चा करेंगे आकाशवाणी के माध्यम से। तो हम इसमें क्या चीज़ें हमें करनी है और क्या चीज़ें हमें नहीं करनी है उसके बारे में विस्तार से डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले तो मैं जो हमें चीज़ें करनी हैं, जिन चीज़ों में हमें ध्यान देना है उसके बारे में चर्चा करूँगा और बाद में जो काम नहीं करने हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जो हमारे दिल की बात आती है, हमारे शरीर में दिल का काम होता है सर्कुलेशन, ब्लड को पंप करना, और हर मिनट हर सेकंड दिल धड़कता रहता है। कितनी बार दिल धड़कता है एक दिन में आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, कम से कम एक लाख बार धड़कता है और पिचहत्तर सौ लीटर ब्लड पंप करता है एक दिन में। तो हमारे दिल को स्वस्थ रखना बहुत ज़रूरी है। ये हमारे शरीर का पंप है, तो इस पे ही पूरा शरीर, सारे शरीर के अंग इसके ऊपर ही निर्भर हैं और हमारी जान ही इसके ऊपर निर्भर है। सबसे इम्पोर्टेंट अंग दिल है। तो इसका जो सर्कुलेशन है, दिल से जो सर्कुलेशन होता है उसको सुचारू रूप से बनाए रखने के लिए हमें हमारे शरीर को एक्सरसाइज करवाना बहुत ज़रूरी है। एक्सरसाइज मतलब व्यायाम, किसी भी तरह से आप व्यायाम कर सकते हैं। एरोबिक एक्सरसाइज है, घर बैठे आप योगा कर सकते हैं। अगर घर से बाहर निकल रहे हैं तो किसी गेम, कोई एक्टिविटी अपना लीजिए। बैडमिंटन खेलना है, गली पे अगर आप क्रिकेट भी खेलना चाहें वो भी अपने आप में एक एक्सरसाइज है। ब्रिस्क वॉकिंग है, अपने बच्चों के साथ, परिवार के साथ कहीं घूमने निकल जाएं, थोड़ा सा दौड़ लगा लें। तो इन सब चीज़ों से भी हमारी जो शरीर की सर्कुलेशन है, रक्तचाप जो है जिसको ब्लड प्रेशर बोलते हैं, वो मेंटेन रहता है और दिल की बीमारियों से अपने आप को हम बचा सकते हैं। एटलीस्ट आधा घंटा रोज़ कम से कम अगर आप ये करें, हफ्ते में पाँच दिन भी कर लें तो बहुत है। दूसरी बात अगर हम बोलें कि और क्या करना है, टाइम, अपने लिए समय निकालना बहुत ज़रूरी है। आज की जीवन शैली में आदमी होड़ में लगा हुआ है, किस चीज़ की होड़ है ये पता नहीं, अपने स्वास्थ्य को भूल करके जो दूसरी चीज़ों के पीछे, फिजिकल चीज़ों के पीछे ज़्यादा भाग रहा है, तो अपने स्वास्थ्य में उसका नुकसान हो जाता है। कंपटीशन की भावना इतनी ज़्यादा है, उससे स्ट्रेस ले लेता है। तो अपना टाइम अपने लिए निकालिए, थोड़ा रिलैक्स करिए, फैमिली के साथ बिताइए, खुश रहिए। और वो जो टाइम है अपने स्वास्थ्य के ऊपर हम निकालेंगे, थोड़ा सा व्यायाम को समय देंगे और थोड़ी सी घर में खुशी का माहौल आएगा, दोस्तों के साथ बिताएंगे, चार पांच किसी के साथ चुटकुले बोल दिए, कोई व्यंग्य वाला, हास्य वाला कुछ टीवी पर कुछ ऐसा सीरियल देख लिया, तो ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज का यूथ क्या है कि व्हाट्सएप पे लगा हुआ है, मोबाइल पे लगा हुआ है, और बच्चे भी खास करके मैं देखता हूँ मोबाइल पे गेम देख रहे हैं, टीवी में गेम देख रहे हैं, मोबाइल में खेल रहे हैं। तो इन सब चीज़ों से अपने आप को बाहर निकालना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो नेक्स्ट जनरेशन और भी ज़्यादा सफ़र करने वाली है। चौथी बात मैं कहना चाहूँगा डाइट के बारे में। हमारे बहुत सारे पेशेंट आते हैं जो पूछते हैं डॉक्टर साहब हमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, किन चीज़ों को अपने को ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दिल के लिए, सेहत के लिए। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि आज का जो युग है, अगर हम पचास साल पहले का देखें तो everybody is having a luxurious life. चलना फिरना कम है, भागदौड़ है नहीं, खेत में हल चलाने वाला सिस्टम रहा नहीं, तो एवरीथिंग is mechanised. तो हमारे को ऐसी डाइट लेनी है जो हमारा शरीर पचा सके और हमारे शरीर के लिए वो हानिकारक ना हो। तो इस अच्छी डाइट का क्या मतलब है? फ्रेश वेजिटेबल्स, फ्रेश फ्रूट्स, ये सबसे अच्छी हेल्दी डाइट है और वो हमारे देश में पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। इसके साथ साथ जो हम घी और तेल का सेवन करते हैं, जो वेजिटेबल ऑयल है, जैसे सनफ्लावर है, सेफ्लावर है, मस्टर्ड ऑयल है, ये सारे ऑयल्स हमारे शरीर के लिए अच्छे हैं, बजाय कि जो एनिमल फैट है जिसको हम बटर बोल देते हैं या जो घी बोल देते हैं, जो ऑयल रूम टेम्परेचर पे सॉलिड रहता है, वो हमारे शरीर के लिए लाभदायक नहीं है, हानिकारक है अगर अधिक मात्रा में हम उसका सेवन करते हैं। और डाइट में केन्ड फूड आता है, जो प्रोसेस्ड फूड आता है, मार्केट में डब्बे मिलते हैं, फ्राइड फूड आता है। आजकल बच्चों को ये पिज़्ज़ा का, बर्गर, ये सब खाने का बहुत शौक़ है। इन सब चीज़ों से अपने आप को अवॉइड करना है। और अब सबसे इम्पोर्टेंट बात जिसके बारे में पहले भी चर्चा कर चुका हूँ, स्ट्रेस, जिसको कि आम जन टेंशन भी बोलता है। इन सब चीज़ों से ब्लड प्रेशर बढ़ता है। जो हमारे ब्रेन की सेल्स हैं वो हार्मोन्स ऐसे रिलीज़ करती हैं जो हमारे शरीर के लिए घातक होते हैं, हमारी नाड़ियों को सिकुड़ देती हैं, नैरो कर देती हैं और नाड़ियों में रुकावट पैदा हो जाती है। ये अगर हम स्ट्रेस और टेंशन को थोड़ा दूर कर लें, चाहे इसके लिए थोड़ा मेडिटेशन करें, योगा करें, व्यायाम करें, डिस्कशन करें, दोस्तों के साथ बैठ के गप मारें, कुछ भी करें, उसको हमें कम करना है। और अपने आप को एक कॉम्पिटिटिव फील्ड से दूर रखना जिसमें हमारा नुकसान हो रहा हो। देखो, हर एक आदमी का अपना अपना लिमिटेशन है। Everybody can not achieve everything life, ये अपने को समझना है और ऐसा एटीट्यूड लाइफ में अपनाना है कि let it go, चलो छोड़ो यार, आगे चलते हैं, ठीक है। तो इससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाती हैं। सेवन्थ जो मैंने बताया, बताना चाह रहा हूँ, सातवीं जो बात है, मेडिसिन्स और रेगुलर चेकअप। अगर किसी पेशेंट को या किसी परिवार में किसी को ब्लड प्रेशर की बीमारी है, शुगर की बीमारी है या 40 साल के बाद 45 साल के बाद अपना रेगुलर चेकअप करवाएँ और इन सब चीज़ों का अगर डायग्नोसिस बन चुका है तो इन्हें कंट्रोल में रखें। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखने के लिए अगेन एक्सरसाइज करना है, नमक कम खाना है और इससे भी अगर कंट्रोल नहीं होता है तो अपने को दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं और दवाइयाँ लेने के बाद भी अपने को चेक करना है कि दवाइयों का बराबर शरीर पर असर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कंट्रोल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सिमिलरली शुगर को भी हमें ऐसे ही कंट्रोल में रखना है क्योंकि ये दोनों चीज़ें दिल की बीमारियों के साथ और दिमाग की बीमारियों के साथ लिंक्ड हैं। तो इन दोनों चीज़ों को अगर हम कंट्रोल कर लेते हैं तो काफ़ी हद तक हम इन बीमारियों से बच के रह सकते हैं। रेगुलर चेकअप, अगर ये सब बीमारियाँ हैं, हमने दवाई ले ली, उसके बाद हम घर बैठे रहते हैं, बीच बीच में अपने डॉक्टर को जा कर के परामर्श नहीं लेते हैं, दिखाते नहीं हैं, तो ये भी गलत बात है। एवरी थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ्स और at least once a year we must go and meet our physician. तो ये तो कुछ ऐसी मैंने बातें बताई कि अपने को जो करनी है, जीवन शैली में चेंज, डाइट में change, exercise incorporation, stress free life, time spending with kids and family, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब हम कुछ ऐसी चीज़ों की चर्चा करेंगे जो हमें नहीं करनी है। फर्स्ट एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट, ख़ास करके हमारी यंग जनरेशन के लिए, स्मोकिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। No to smoking in any form. Active smoking अगर आप खुद कर रहे हैं तो नहीं करनी है। पैसिव स्मोकिंग अगर आपका कोई दोस्त स्मोक कर रहा है तो आपने उसके साथ खड़े नहीं होना और उसको भी आपने मना करना है। क्यों? स्मोकिंग एक ऐसी मतलब क्या बोलें, बहुत बुरी आदत है कि जिससे ना सिर्फ दिल की बीमारियाँ बल्कि और भी कई तरह की बीमारियाँ हमारे शरीर में होती हैं। कई प्रकार के कैंसर इसके साथ एसोसिएटेड हैं, मुंह के कैंसर, लंग के कैंसर, पेट का cancer, hypertension, heart attack, brain का अटैक, लकवा, ये सारी बीमारियाँ स्मोकिंग के साथ एसोसिएटेड हैं। स्मोकिंग के साथ साथ टोबैको, तंबाकू चबाना, कई मैं सर लोग देखता हूँ जो मुंह में कुछ रखे रहते हैं, उन सारी चीज़ों से भी अपने आप को अवॉइड कर रखना है। स्मोकिंग जैसे ई सिगरेट्स भी आ गई आजकल, इलेक्ट्रॉनिक जो सिगरेट्स हैं वो भी बहुत हानिकारक हैं। तो पेरेंट्स अपने बच्चों को रोकें, टीचर्स स्टूडेंट्स को समझाएं, बच्चे अपने आप को रोकें, अपने साथ वालों को रोकें। तो हमारी पूरी सोसाइटी का इसमें योगदान होना चाहिए ताकि हम दिल की बीमारियों से बच सकें। और यंग जनरेशन जो हार्ट अटैक से अब हम बहुत सारे पेशेंट देख रहे हैं, यंग लोग जो हार्ट अटैक के साथ आ रहे हैं, सत्ताईस साल के, तीस साल के, चालीस साल के लोग हार्ट अटैक के साथ आ रहे हैं, तो उन सब में स्मोकिंग एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर देखा गया है। दूसरा अल्कोहल, अल्कोहल का सेवन भी बहुत हानिकारक है, खास करके जो लोग शराबी बन जाते हैं, जिनको हम शराबी बोलते हैं कि रोज़ वो शराब पीना है, इन सब चीज़ों से भी हमारे शरीर का रक्तचाप, हमारे शरीर में डिफरेंट तरह के कैंसर और ये सब दिल की बीमारियां भी होती हैं अगर हम ज़्यादा सेवन करते हैं शराब का। तो तीसरा ड्रग अब्यूज़ जो हमारे कई सारे हॉस्टल में जो स्टूडेंट्स रहते हैं, जो आज का यूथ है, तो वो सब लोग इन चीज़ों के पीछे because of peer pressure की यार मेरे दोस्त ने उसको चखा तो मैं भी चख के देख लेता हूँ, तो धीरे धीरे इन सब चीज़ों की आदत पड़ जाती है। जैसे ओपियम है, गांजा है, ये सब चीज़ें आजकल सुनने में आ रही हैं कि लोग काफ़ी यूज़ कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों से अपने को hundred ten percent, two hundred percent avoid करना है। चौथी बात जो हमने डाइट की बात की, हम क्या खाना है, अब हम ये बात करेंगे क्या नहीं खाना है। शरीर में दो तरह के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, एक बैड कोलेस्ट्रॉल, एक अच्छा कोलेस्ट्रॉल, जिसको हम अपनी मेडिकल टर्मिनोलॉजी में बोलते हैं। H D L cholesterol high density वाला तो अच्छा होता है, एल डी एल वाला होता है वो ख़राब होता है, जो कि हमारे शरीर की नाड़ियों में जम जाता है और नाड़ियों में रुकावट पैदा करता है। तो जितने भी ये फ्राइड आइटम्स हैं, जितने भी घी में बनी हुई चीज़ें हैं जो खास करके मार्केट में मिलती हैं या पैक्ड हैं या प्रोसेस्ड हैं, वो सारी चीज़ें हमें अवॉइड करनी है। शौक़ होता है कि चलो आज बाहर जा कर के हम समोसा खा लेते हैं, कचौरी खा लेते हैं, या बहुत सारे आउटलेट्स खुले हैं, बर्गर और पिज़्ज़ा, ये सब, वो सारी चीज़ों से अपने को अवॉइड करना है। प्लस जो शुगर है, सॉफ्ट ड्रिंक्स में जो शुगर अवेलेबल है, वो उन सब चीज़ों से अपने को दूर रहना है। आजकल कहीं भी जाओ तो सर्विंग में आपको क्या मिलता है, सॉफ्ट ड्रिंक्स। इसकी जगह सिंपल नींबू पानी पी लें तो दैट इज़ मच बेटर. तो ये तो डाइट के बारे में हुई, ड्रग्स के बारे में हुई। अब मोस्ट इम्पोर्टेंट, क्योंकि कोविड पेंडेमिक अभी ख़त्म हुई है और अभी भी हम उससे लड़ाई लड़ रहे हैं, उसके आफ्टर इफेक्ट से भी लड़ाई लड़ रहे हैं, तो इन कोविड के जितने भी नियम हैं, कोविड से बचने के जो भी हमारे प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, वो सारे अभी भी हमें फॉलो करने हैं। जैसा कि मास्क पहनना, अपने आप को क्राउड से दूर रखना, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना, हाइजीन को मेंटेन करना, हैंड सैनिटाइज करते रहना बराबर। तो ये सारी चीज़ें भी अपने आप को करनी है और कोविड से अपने आप को बचा के रखना है। और कोविड की वैक्सीन हालांकि हमारी कंट्री में तो बहुत अच्छे नंबर में हो चुकी है, हो भी रही है, वो अपने को करवानी है। तो और मेडिसिन जो चल रही हैं उसको एब्रप्टली और अपने आप बिना किसी डॉक्टरी परामर्श के बंद नहीं करना है। मैं ऐसे बहुत सारे पेशेंट देखता हूँ जो हमें बताते हैं डॉक्टर साहब तो हम ठीक हो गए, हमें तो ठीक लग रहा है, हमने तो दवाई बंद कर दी। ऐसा नहीं करना है। और अगर आप करना भी चाह रहे हैं, दवाइयों की मात्रा अपने आप कम करना चाह रहे हैं या मॉडिफाई करना चाह रहे हैं, तो always go to your own physician, जिसको आप पहले से दिखा रहे हैं कि वो आपके बारे में अच्छे से जानता है, आपकी कौन सी दवाई शुरू की है, कौन सी आपको सूट करती है। तो हमेशा डॉक्टरी राय लेकर के ये सब काम करना है। क्योंकि अब हम काफ़ी विस्तार से चर्चा कर चुके हैं क्या डूज़ हैं और क्या डोंट्स हैं अपने दिल की बीमारी से अपने आप को दूर रखने के। तो अब मैं Dr Sanjay Gandhi, जो कि आपके उदयपुर शहर में एज ए कार्डियक सर्जन सेवाएं दे रहा हूँ, तो एक दो बातें मैं जाते जाते आपको बोलना चाहूँगा।
एक्सरसाइज करनी है, स्मोकिंग नहीं करनी है, अच्छी डाइट का सेवन करना है, फल और सब्जियां खाइए, बच्चों के साथ समय बिताइए, खेलिए कूदिए, मस्त रखिए, अपने आप को टेंशन से दूर रखिए और दिल की बीमारियों से, इन सब चीज़ों से आप अपने आप को कोसों दूर रख सकते हैं। और 80 से 90 प्रतिशत जो दिल की बीमारियां हैं, अगर इन सब चीज़ों का हम सख्ताई से पालन करते हैं तो इनसे बचा जा सकता है।